AB de Villiers ने दिया गिल के gujarat titans के कप्तान बनने पर बयान। नमस्कार, मैं bharti jha और आप देख रहे हैं fact India sports. ipl 2024 auction से पहले हार्दिक पांड्या के मुंबई में जाने के बाद gujarat titans ने shubman gill को अपना कप्तान नियुक्त कर दिया है। आईपीएल फ्रेंचाइजी के इस निर्णय पर AB de Villiers ने अपनी राय दी है। उनका मानना है कि गिल के पास अभी थोड़ा और सीखने का मौका था और gujarat titans के पास पहले ही केन विलियमसन जैसे अनुभवी कप्तान मौजूद हैं। डिविलियर्स ने अपने YouTube चैनल पर बोलते हुए कहा कि जैसा ही मैंने केन विलियमसन का नाम रिटेन किए गए खिलाड़ी के रूप में देखा, मैंने सोचा कि एक अनुभवी खिलाड़ी को कप्तानी देने का एक शानदार मौका है जिसने पहले भी ऐसा किया है। गिल के पास भारतीय क्रिकेट के सभी फॉर्मेट में अपनी जगह पक्की करने और आईपीएल में एक और अच्छा सीजन बिताने का मौका है। डिविलियर्स ने कहा कि उन्होंने गिल को कप्तान के रूप में उतारने का फैसला किया, इसका फायदा मिल सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यह गलत है, मैं कह रहा हूँ कि shubman gill के लिए बस थोड़ा सा सीखने और यह जानने का एक शानदार मौका था कि यह योजना उनके 2025 में कप्तान बनाने के लिए ही है। हालांकि मैं उन्हें प्रदर्शन करते हुए और नेतृत्व करते हुए देखने के लिए उत्साहित हूं। पिछले दो आईपीएल संस्करणों में gujarat titans के कप्तान रहे हार्दिक पांड्या को अपनी टीम में दोबारा जोड़ने के लिए मुंबई इंडियंस ने ऑलराउंडर कैमरून ग्रीन की से समझौता किया। ग्रीन को मुंबई इंडियंस ने ipl 2023 से पहले नीलामी में पूरे 17.5 करोड़ रुपए में खरीदा था। हार्दिक को मुंबई इंडियंस द्वारा ट्रेड किए जाने के बाद gujarat titans ने गिल को कप्तान बनाने की घोषणा कर दी। आपकी इसमें क्या राय है? अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और भी स्पोर्ट्स से जुड़ी अपडेट के लिए देखते रहिए fact India sports.